Good morning friends, welcome to wealth creator 7 channel. आज फिर हम नए stocks के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ओके, तो ये हमारा चैनल से wealthcreator7 without wasting time आज तीन stocks के ऊपर डिस्कशन करेंगे जो आने वाले टाइम में अच्छा रिटर्न्स दे सकते हैं। तो वन बाय वन stocks को समझने की कोशिश करते हैं। पहला stocks है ब्रिटानिया। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा है। आप यहाँ पे देखोगे चार्ट्स में, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है कब से। ओके, इस जगह पे कंसोलिडेट कर रहा है, यहाँ पे एक सपोर्ट लिया, वापिस यहाँ पे सपोर्ट लिया। ओके, आप यहाँ पे भी बाय कर सकते हो विथ स्मॉल स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ पे बाय कर सकते हो एंड काफी पोटेंशियल है यहाँ से अपसाइड जाने का। मैं अभी एक दूसरा सेटअप भी आपको इसमें दिखाता हूँ कि इसमें किस तरह से एक सेटअप बन रहा है। ओके, तो मैं वो चीज आपको दिखाता हूँ। इसमें हम देखेंगे तो इनसे पहले भी ऐसा ही एक स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बना था। ओके, मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। जैसे हम चार्ट्स पे आप देखोगे तो पोल एंड फ्लैग जैसा स्ट्रक्चर्स यहाँ पे पहले भी बना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो इस जगह पे पोल एंड फ्लैग बना है एंड यहाँ पे कंसोलिडेट करके यहाँ से बाहर निकल के काफी अच्छा एक अपसाइड देखने को मिला। अगेन इस जगह पे यहाँ पे एक कंसोलिडेट हो रहा है, यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया है और यहाँ पे एक रिटेस्ट भी हो गया एंड हायर चांसेस की यहाँ से एक अपसाइड देखने को मिलेगा। ओके, तो रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है, छोटा सा रिस्क है एंड रिवॉर्ड आपको बड़ा दे सकता है। Okay, you can say like 4500 5000 possible in coming 1 to 2 years. उनसे पहले भी हो सकता है, but looking very good on the charts. Okay, तो छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के 200-300 रुपीस का एंड रिवॉर्ड आपको बहुत बड़ा इसमें मिलेगा। दूसरा stocks है सूर्या रोशनी, उसका भी आप चार्ट्स देखने जाओगे तो यहाँ पे stocks यहाँ पे stocks डाउन ट्रेंड में था और यहाँ से एक ट्रेंड चेंज हुआ है एंड stocks अप ट्रेंड में है। एंड यहाँ पे आप देखोगे तो पोल एंड फ्लैग जैसा स्ट्रक्चर बनाया है और यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा है एंड यहाँ पे वॉल्यूम एक्टिविटी इंक्रीज हुई है, तो हायर चांस ये ब्रेक करते ही यहाँ पे इस लेवल पे एंड इस लेवल पे stocks जा सकता है। ओके, तो ये भी आप छोटा सा स्टॉप लॉस लगा सकते हो यहाँ पे 350, 355 के आसपास। एंड जब भी ये ब्रेकआउट करे तो आप इसमें एंट्री कर सकते हो। तो ये भी काफी अच्छा सेटअप्स है जो आने वाले दिन में आपको अच्छा प्रॉफिट आपको दे सकता है। ओके, तो 380, 385 need to cross and sustain. Okay, 385 को ऊपर स्टॉक सस्टेन करना चाहिए, उसके बाद आप एंट्री ले सकते हो। आज का जो लास्ट स्टॉक है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। उसमें भी पोल एंड फ्लैग का स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल रहा है। ओके, वीकली चार्ट्स में तो यहाँ पे काफी अच्छा एक सेटअप बना है एंड शॉर्ट टर्म्स में आप देख सकते हो कि 2360 तक, 2400 तक स्टॉक जा सकता है एंड उसके ऊपर 3000, 3500 पॉसिबल है। ओके, एंड छोटा सा स्टॉप लॉस आप जो भी यहाँ पे लो बना है उसके नीचे आप यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा सकते हो। ओके, एक बुलिश स्ट्रक्चर है, काफी अच्छा एक अपसाइड देखने को मिला, उसके बाद यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है यहाँ से almost 6 to 7 month consolidation is happen. So यहाँ से एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है बिकॉज यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिला है एंड वॉल्यूम आप देखोगे तो काफी अच्छा है। तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा पोटेंशियल दिखेगा आने वाले टाइम में, अप टू 1 ईयर्स और one to five, one to one point five years आपको एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। ओके, तो आप ये तीनों stocks देख सकते हो, आने वाले टाइम में काफी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। एंड लास्ट में मैंने काफी सारे वीडियोस यहाँ पे पोस्ट करे हैं, अगर आपने अभी तक देखे नहीं है तो आप एक बार जरूर देखें। ओके, एंड होप आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा एंड ये stocks आने वाले टाइम में आपको आप प्रॉफिटेबल बनाए एंड आपके फीडबैक और कमेंट में जरूर बताइएगा।